डियर स्टूडेंट्स, आज मैं आप लोगों के लिए क्लास सेवेंथ में हिंदी भाषा माधुरी में सेवन चैप्टर जिसका नाम है मनुष्यता पढ़ाऊँगा। यह चैप्टर हिंदी के श्रेष्ठ कवि मैथिली शरण गुप्त द्वारा रचित है। इस चैप्टर में कवि ने यही बताया है कि मनुष्य के लिए अपने जीवन को दूसरों के लिए न्यौछावर करना चाहिए। हमेशा मनुष्य के लिए अपने लिए नहीं जीना चाहिए, दूसरों की भलाई के लिए अपने जीवन को व्यतीत करना चाहिए। इस कविता की पंक्तियाँ हैं, रहो न भूल के कभी मदांध तुच्छ चित्त में, सनाथ जान आपको करो न गर्भ चित्त में। अनाथ कौन है यहाँ त्रिलोकनाथ साथ हैं, दयालु दीन बंधु के बड़े विशाल हाथ हैं। अतीव भाग्यहीन है अधीर भाव जो भरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। कवि कहता है कि इस संसार में वही सच्चा मनुष्य कहलाता है जो मनुष्य के लिए मरता है, जो मनुष्य के लिए अपने जीवन को व्यतीत करता है। इस कविता में आए हुए कठिन शब्द हैं मदांध। मदांध का अर्थ होता है मद में अंधा हो जाना, मद में चूर हो जाना। मदांध शब्द में दीर्घ संधि होगी, जिसका विग्रह होगा मद प्लस अंधा। मद में अंधा हो जाना, मद का अर्थ होता है घमंड। अगला शब्द है त्रिलोकनाथ। त्रिलोकनाथ कहते हैं तीनों लोकों का स्वामी, अर्थात ईश्वर। अतीव, अतीव का अर्थ होता है अत्यधिक। इस कविता की पंक्तियों का भावार्थ है, रहो न भूल के कभी मदांध तुच्छ चित्त में। कवि कहता है कि कभी भी हमें भूल करके भी अपने चित्त में, चित्त कहते हैं हृदय के लिए, हृदय में कभी भी घमंड नहीं करना चाहिए, क्योंकि घमंड मनुष्य के विवेक को समाप्त कर देता है। घमंड मनुष्य के लिए इस बात को विचार करने नहीं देता कि क्या अच्छा है क्या बुरा है। अच्छे बुरे की पहचान वह भूल जाता है। इसलिए हमें कभी भी भूल करके भी घमंड नहीं करना चाहिए। सनाथ जान आपको करो न गर्भ चित्त में। कवि कहता है कि कभी भी हमें गर्व, गर्व कहते हैं घमंड के लिए, चित्त कहते हैं हृदय के लिए। अपने हृदय में कभी भी इस बात का घमंड नहीं करना चाहिए कि हम सनाथ हैं, अर्थात हमारा कोई सहारा है। हमें यदि किसी का सहारा प्राप्त होता है तो सहारे को जान करके हमें कभी भी अपने हृदय में घमंड नहीं करना चाहिए, क्योंकि अनाथ कौन है यहाँ त्रिलोकनाथ साथ हैं। इस संसार में कोई भी अनाथ नहीं है। अनाथ उसे कहते हैं जिसका कोई सहारा नहीं होता। इस संसार में कोई भी अनाथ नहीं है, क्योंकि यहाँ पर त्रिलोकनाथ साथ है। त्रिलोकनाथ अर्थात ईश्वर सभी के साथ हैं।
ईश्वर सबकी देखभाल करने वाले हैं, ईश्वर सभी का सहारा है, इसलिए इस संसार में कोई भी अनाथ नहीं है। यदि हमें किसी का सहारा प्राप्त हो जाता है तो कभी भी हमें अपने हृदय में घमंड नहीं करना चाहिए। दयालु दीन बंध के बड़े विशाल हाथ हैं। कवि कहता है कि दीन बंधु, दीनों पर दया करने वाला, दीनों का सहारा, दुखियों का सहारा अर्थात ईश्वर जो दयालु है, सभी पर दया करता है, उसके विशाल हाथ हैं, उसके बड़े बड़े हाथ हैं, जिनके द्वारा वह दूसरों की रक्षा करता है, दूसरों का सहारा बनता है। अतीव भाग्यहीन है, अधीर भाव जो भरे, अतीव भाग्यहीन, अति मान्य अत्यधिक भाग्यहीन, वह भाग्यहीन है जो अधीर भाव जो भरे, जो अपने हृदय में अधीर भाव को प्रकट करता है, वह अत्यधिक भाग्यहीन कहलाता है। वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। कवि कहता है कि इस संसार में वही सच्चा मनुष्य कहलाता है जो मनुष्य के लिए मरता है, अर्थात दूसरों की भलाई के लिए अपने जीवन को न्यौछावर कर देता है, वही सच्चा मनुष्य कहलाता है। जो मनुष्य केवल अपने स्वार्थ की सिद्धि के लिए जीवन व्यतीत करता है, वह इस संसार में सच्चा मनुष्य नहीं कहलाता और उसका जीवन पशु के समान माना जाता है।